नमस्कार सत्य यात्रा न्यूज में आप सभी का स्वागत है। निजी बस चालक भाग निकला। जहां पर चिकित्सकों ने बुजुर्ग वर दो महिलाओं को मृत भोशित कर दिया। जबकि बच्चे की हालत गंभीर होने पर मंदलिया अस्पताल रैफा कर दिया गया। घायलों में बुल्ले चौहान सोमारी देवी कुंदन शामिल है। नगर पुलिस अधीक्षक नीतेश सिंग पुलिस क्षेत्रादिकारी नगर मनोज गुपता ने दो घंटे बाद घटना स्थलका निरीक्षन किया। सत्य यात्रा न्यूस से आशुत और शर्मा की खास ख़बर धन्यावाद। सबी के लाज चलना है, एक बच्चा थुरा सगे महीरा, बाकिस सभी इसके बिल हैं, अकारवाई की जाए। कड़े धाम से, कहां के राने वाले हैं आपो, अभी एक्सिडेंट हुआ है, किस गाड़े से हुआ है? ट्रक से, कितने लोग का अभी खतम हुए है? कितने लोग खतम हुए है? टील लोग बच्चे साइब 4 आप लोग रहने वाले ट्रहा क्या है थाना पूर मतलब भधोहीं यहावाटी है तद्रम रहे बढ़े जंगईवाटी है क्या हुआ जंगईव अबर उगरसेन पठी अगरसेन पूर्ट्व इस्टेसम के पास अब डूग कहा जा रहे थे दर्शन के लिए द यहां थे तो आप बिंदिया चल गए थे कि इधर से आ रहे थे अभी जा रहे थे मलब आपर रामपूर पर सोय थे चार जे सुबह रामपूर से चले हैं कौन सी बग थे लगभग संख्या कितनी सी तेरा लोग थे मृतक का नाम भी बता सकते हैं क्या बता दीजे बल्लो और बच्चा है चोटा को भी नाम नाम नहीं रखा गया था उम्रे लगभग कितनी रही होगी अच्छा जो गाड़ी में फसे हो क्या चालक है चला वही रहे थे आपका नाम मेरा नाम बिजे गायल सब हैं नहीं खतब होगे चालो नहीं चालो खतम है और सब घायल है क्था क्था नहीं